पॉल की वार्निंग भी है वो है नौर साधर्सान में जो 48 घंटे में टेज बारिश हो सकती है रैपूर के लिए भी अभी मौसम इमार ने सम्भावना चता है कि अगले 24 घंटे में एक बार फिर ऐसे ही में गरजन वाले बादल इखटे हो सकते है और बारिश हो सकती है एक बा से है राखी मैं आपसे एक बात और प्रशन पूछना चाहूंगा आप मौसम विभाग आप देखती है मौसम पे पूरे गर्मी बरसाथ बारिश ठंड में आपकी नजर रहती है फोरकास्ट का जो इनका तरीका है जो चेतावनी जारी कर देता है प्रशाशन के पास सूचना पहुँचती है वो तंत्र कितना मजबूत था कल किस वर्ट प्रशाशन ने चेतावनी दी क्या इसमें मुस्तेथ था प्रशाशन और आपका ये मौसम विभाग अमीर इस बारे में आपको भी अच्छी से पता है कि मौसम विभाग का फोरकास्ट काहें भगाई कि जी सही हो पाता है हर बार ये फोरकास इंटा गलत ही जाता है इस बार तो खेर हम ये कहते हैं कि टेखनिकली जो ये एकदम जो बरसाँत आई है ये अचानक वाली बरसाँ इसके लिए फोर्कास बहुत पहले नहीं हो सकता था मौसमेंगा कहना है कि हमें देर जब बारिश शुरू हुई थी उसका में प्रशासन को चेता जरूर दिया था कि बारिश बहुत देर सकती है आप अलर्ट हो जाएं लेकिन हाँ ये जरूर है कि एक बार फिर इनका मौसमेंगा का जो पोर्कास का सिस्टम है वो कड़ बढ़ा गया और ये पहले नहीं देख पाए कि इतना गहर हो सकता है बारिश पे राकी आप शहर बर में आप गई आपने जायजा लिया आप सांगानेर में थी आप जलमेहल की पाल से हमें सीधे जानकारी दे रही थी क्या मनजर देखे आपने लोगों का क्या कहना था वहाँ देखिए अमिद जो रात को बारिश हुई से नो डाउट पुरे शहर में तपाई हुई है बहुत नुकसान हुआ है लेकिन हाँ जलमेहल जह हम गई तो वहां का जो नजारा था वह बहुत खूस्तूरत था जलमेहल पूरा लबालब था वहां की पाल है उसकी दिवार जी राखी मौसम ये सुहाना तो नहीं कहा जाएगा जिस मौसम ने दस लोगों की जान लेली हो हाँ लेकिन बादलों को देखकर उन लोगों को जिनको अभी तक सूचना नहीं मिली है कि शहर में कितनी तवाही मची है वो जरूर मौसम का एंजॉय कर रहे हुए हम आपको य बात हुई तो प्रशाशन की और से वो मुस्तेदी का दावा जरूर कर रहे थे लेकिन एक मंतरी को ये तक ख़बर नहीं थी कि उनके आप दा प्रबंदन कंट्रोल रूम के फोन बंद पढ़ गए थे शॉर्ट सर्किट के कारण बी टीवी ने उन्हें जानकारी दी तब उ टीवी तो आप णके पोरा जो द兄 आप ये ठीवर लग फोरा ही बंदन की प्रिशाशन के लिए उनका यही कहना है कि अ बूत्रीज सिस्टम नहीं हो ले एकारणी इतनी क्रीवी हुई आपनी चाफो लले जाफी नहीं बहुँ लोहो ना पानी नहीं जमाओ और यथी पानी वहाँ पर कोटे में थी वहाँ पर व्यापारियों को बहुत नुकसान हुआ है व्यापारियों के आपने द्रश्य भी हमें वहाँ से दिखाये थे क्या कहना है क्या अंदाजा है आपको कितना नुकसान हुआ होगा इस बारिश जी राखी धन्यवाद इस समतमाम जानकारी के लिए आपने जो हमें भी बताया कि शेहर में इस वक्त भी रिमजम बारिश हो रही है और मौसम विभाग ने जो चितावनी दिये उसको हम दोहराना चाहेंगे कि जो ये बादल है इस तरह से मेग गरजन की जो घटना होती है और इस तरह की मेग गरजन के साथ जो बारिश होती है वो देर रात की संभावना होती है तो लोगों को फिर alert करना चाहेंगे कि तयार रहें 24 घंटे तक ये ऐसा होने की संभावना है राखी हमसे जुड़ी उसका हम उन्हें धन्यवाद देंगे फिर उनसे जानकारी के लिए हम दोबारा जुड़ेंगे अभी फिलहाल वक्त हुआ है ब्रेक का ब्रेक के लिए लोटेंगे ब्रेक से लोटने के बाद फिर दिखाएंगे शहर में क्या चल रहा है बीटीवी की टीम पूरे शहर का ऐसा कोई कौना नहीं है जहां बीटीवी की टीम मौजूद ना हो हम आपको बता दें हमारे कुछ केमरामेंट साथी तो देर रात को बारा बजे से ही फिल्ड में निकल गए जैसे ही उन्होंने बारिश की गरजन सुनी तेज बारिश देखी अभी ब्रेक ले रहे हैं लोट कर आपको दिखाएंगे शहर के कुछ और हिस्सों का ताजा हाल